दोस्तों आपको पता है कि ओकी क्रेडिट की तरफ से लगातार कोशिश जारी है कि आप अपने बिजनस को कैसे और भी जादा इस्टेब्लिश कर सकते हैं लगातार हम आपको टिप्स देते रहते हैं लगातार हम आपको यह आईजास देते हैं लेकिन आज का ये विडियो बहुत उप्योगी है और ये उप्योगी इसलिए है क्योंकि आज हम बात इसके बारे में नहीं करेंगे कि आप अपने product को कैसे और भी जादा establish कर सकते हैं लेकिन हम बात इस बारे में करेंगे कि जो products, जो brands already established हो चुके हैं आखिरकात उनकी क्या ऐसी strategies थी जो आपके पास नहीं है या फिर उनके पास ऐसे कौन से tips हैं जो आप भी अपने business को बड़ा करने के लिए आप भी अपने business को grow करने के लिए आप भी अपने business का scale up करने के लिए use कर सकते हैं धान से देखी का पूरा वीडियो की पूरे वीडियो में आपको पता चलेगा कि आप अपने प्रजनस को कैसे ग्रोव करवा सकते हैं. सबसे पहले बात कर लेते हैं स्कैलेबिल्टी की. Scalable का अर्थ है एक चोटे से business को पूरी दुनिया में पहुचा देने की किशमता का होना Scalable का अर्थ है कि किसी product को दुनिया में किस प्रकार लेकर जाना है उसे किस तरह sale करना है, उसके तरीके जानना बिजनस में एक ऐसा प्रोसेस बनाना जिससे प्रोडक्ट अपने आप पूरी दुनिया में फैलता चला जाए। आपके बिजनस में लॉयल्टी क्रियेट हो जाए। आप हरी द्वार में भजन कीरतन करते रहें और आपका बिजनस अपने आप बढ़ता चला जाए। यही होत आते हैं इनके बारे में अपल एपल दुनिया की ऐसी प्रेमियम कंपणी है जो अपना मोबाइल खुद ना बना कर दूसरों से बरबाती है लेकिन उसे अपने नाम के माध्यम से बेचती है एपल मोबाइल के पार्ट्स सैंसंग एलजी जैसी कंपणियां तक बनाती है इसके अलावा इसके पार्ट्स जैपान, साउथ कोरिया, चीन, अमारिका में बनाये जाते हैं हाली में कंपणी ने अमारिका में संसाधन कम होने के कारण मोबाइल के कई महतवपूर्ण पार्ट्स को चीन में बनवा रहा है आपको जानकर हैरानी होगी कि अपल पूरी तरह से अपना ही पेमेंट पूर्टल बना दिया, जिससे थर्ड पार्टी पेपल जैसी कमपनियों को अलग से पैसे देनी की जरूरत नहीं थी, जैक मा एक इंगलिश टीचर थे और उन्होंने अपने घर से इस बिजनस का स्टार्ट अप किया, अलिबाबा के सेल्स का अंदाजा इस पास से लगाया जा सकता है कि 2014 में सिर्फ अलिबाबा ने 420 बिलियन डॉलर्स का बिसनस किया था, जबकि Amazon तथा eBay ने मिलकर भी 90 बिलियन डॉलर्स का आंकड़ा पार नहीं कर पाई थी, आज वर्तमान में अलिबाबा की दुनिया भर में लगबग 300 मिलियन से भी जादा कस्टमर है, एरबन, यह दुनिया का सबसे बड़ा अकमोडेशन प्रोवाइडर है, लेकि दुनिया में इनकी खुद की कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है, आज लगबग 2 लाख लोग एरबन से जुड़ चुके हैं और हर दिन कहीं न कहीं प्राइवेट रूम लेकर रह रह हैं, यह के लिए ऐसी कंपनी है, जो की C to C model पर काम करती है, और यह पहली बार हुआ कि किसी कंपनी ने डारेक्ट कस्टमर को कस्टमर से मिला दिया है, जिसमें व्यक्ति जिसने रूम किराय पर लिया है, वो किसी दूसरे व्यक्ति को किराय पर दे रहा है, कंपनी जो आज दूनिया का सबसे बड़ा सोशल नेटवर्क बन चुका है फेस्बूक आज लगबग 1.5 बिलियन लोग फेस्बूक का इस्तेमाल करते हैं पूरी दुनिया का 85% revenue सिर्फ फेस्बूक से आ रहा है आज फेस्बूक किसी प्रकार का content नहीं लिख रहा है बलकि दुनिया भर से जो लोग फेस्बूक जला रहे हैं वही content लिख रहे हैं फेस्बूक का model बहुत ही आसान है फेस्बूक ने लोगों को एक दूसरे से जोड़ने में काफी help की है या यू कहें कि जोड़ दिया है उबर आज दुनिया की सबसे बड़ी टैक्सी सेवा प्रदान करने वाली company है लेक इंप्लॉइमेंट जारी कर दी कि लोगों का चीना आसान हो गया कम समय तथा कम कीमत में उबर आपको ड्राइवर के साथ एक टैक्सी किराय पर उपलब करवा देता है इस company की शुरुआत यूएस में हुई थी और आज इसकी value करीब 55 billion dollar की है उबर से ना केवल ड्राइवर क को फाइदा रहता है वाटसेप वाटसेप दुनिया का सबसे बड़ी messaging service है लेकिन उसका खुद का कोई भी server नहीं है यह एप आपके mobile को ही server बना लेती है वाटसेप की शुरुआ 2010 में हुई थी और आज दुनिया में 1.5 million user हैं जो वाटसेप चलाते हैं वाटसेप लगभग सबी स्मार्टफोन में यूज किया जा सकता है चाहे वो Nokia हो, Samsung हो, Apple हो, Blackberry हो या Microsoft हो हर operating system में वाटसेप चलाया जा सकता है दरसर बिजनस को बढ़ाने के लिए आपके पास जो कुछ भी है उसकी value create करना तथा उसे brand बना कर लोगों तक पहुचाने पर ही business scale up हो पाता है दोस्तों यदि आप किसी व्यक्ति के बारे में नहीं जानते रहेंगे चाहे वो कितना भी ग्यानी क्यों ना हो तो आप उसके साथ वैसा ही वेवार करेंगे जैसा कि आप दूसरे आम व्यक्ति के साथ करते हैं लेकिन यदि आप किसी व्यक्ति के बारे में जानते हैं तो आपका वेवार उसके साथ काफी अलग तरीके से होगा उसी तरह यदि आपके प्रोड़क्ट में कोई बात है तो उसे पहचानिये तथा उसकी खासियत लोगों तक पहुचाने में सोर लगा दीजिए आप सिर्फ और सिर्फ उसी चीज़ पर फोकस कीजिए जिसे आप बेहतर से बेहतर बना सकते हैं सबी काम आपको करने की जरूरत नहीं है मारूती सुजूकी हो या हॉन्डा ये सभी कमपनियां गाड़ी तो बनाती है लेकिन उसके टायर ट्यूब नहीं बनाती तो कहने का मतलब यह है कि कुल मिलाकर आपको पता होना चाहिए कि आपके प्रोड़क्ट की USB क्या है आपको ये मालूम होना चाहिए कि मार्केट में आपका प्रोड़क्ट किस एक अलग चीज़ के कारण बिक सकता है यानि कि उसकी value क्या है और उसके बाद आप उस value पर उस USP पर unique selling point पर पूरा का पूरा focus अपना केंदरित कर दीजिए और जाहिर सी बात है जब एक बार आपके product को ना मिल गया जब आपके एक बार product को लोग पहचानने लग पड़े तो फिर business आगे बढ़ेगा ही बढ़ेगा अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो आप प्लीज लाइक कीजिएगा हमारे चानल को subscribe कीजिएगा और हाँ comment box पे जरूर बताइएगा कि आप आगे कैसे कैसे वीजियो देखना चाहेंगे आप किस तरह के और experiments business को लेकर करना चाहते हैं हम वीजियो जरूर upload करेंग बेल आइकान का बटन जरूर दबाईएगा और मुझे दीजे जाज़त अगले वीजियो में ओकी क्रेडिट बिजनेस ओके है